हेलो दोस्तों, भारत के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। भारत ने एक और ऐतिहासिक जीत हासिल की है, जिसकी तारीफ न केवल भारत में बल्कि दूसरे देशों में भी हो रही है। दरअसल हाल ही में जारी की गई खबर के मुताबिक भारत ने पहला मानव रहित UAV बॉम्बर स्वदेशी तौर पर विकसित कर लिया है। यह UAV बॉम्बर बम बरसाने वाला है और इसे अमेरिकी ड्रोन से 10 गुना कम लागत में बनाया गया है। सबसे खास बात यह है कि इसको बनाने में भारत की कंपनियों ने कई सालों से मेहनत की थी और अंततः भारत को इसमें सफलता मिल गई है। यह UAV बेंगलुरु स्थित एक स्टार्टअप कंपनी द्वारा पूरी तरह से स्वदेशी रूप से तैयार किया गया है। इस बॉम्बर UAV पर अब दूसरे देशों की भी निगाहें टिकी हुई हैं। पूरी अपडेट जानने के लिए बने रहें। इस वीडियो में हम इसे विस्तार से समझेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले भारत के वैज्ञानिकों की इस सफलता के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। रक्षा के क्षेत्र में भारत अपनी आत्मनिर्भरता दिन प्रतिदिन बढ़ा रहा है ताकि रक्षा हथियारों के लिए दूसरे देशों पर निर्भर न रहना पड़े। अभी तक भारत ने डेवलप किए जा रहे हथियारों में बैलिस्टिक मिसाइल और फाइटर जेट के साथ-साथ एयर डिफेंस सिस्टम जैसे अन्य हथियार शामिल किए थे, लेकिन अब इसमें बम बरसाने वाला ड्रोन भी शामिल हो गया है। हाल ही में जारी खबर के मुताबिक डिफेंस सेक्टर में भारत को बड़ी कामयाबी मिली है। कई सालों की कोशिशों के बाद भारत को अपना पहला स्वदेशी बॉम्बर UAV मिल गया है, जो कि मानव रहित हवाई विमान है और इसका नाम F W D two hundred B रखा गया है। दुनिया को इसकी पहली झलक बेंगलुरु में एक समारोह के दौरान देखने को मिली। इसके डेवलपमेंट की बात करें तो इसे बेंगलुरु की एक startup company Flying Wings Defence and Aerospace Technology ने बनाया है। इस UAV की खास बात यह है कि इसे पूरी तरह भारत में ही डिजाइन और निर्मित किया गया है। इसी कारण इसे डिफेंस कंपोनेंट में आत्मनिर्भरता की दिशा में भारत का एक अहम कदम माना जा रहा है। इसकी तुलना अमेरिका के MQ-9 प्रेडेटर ड्रोन से भी की जा रही है, जिसकी कीमत भारत के F W D two hundred B से 10 गुना ज्यादा है। जहां एक अमेरिकी MQ-9 प्रेडेटर ड्रोन की कीमत लगभग 250 करोड़ रुपए है, वहीं भारत का यह स्वदेशी UAV सिर्फ 25 करोड़ रुपए में ही मिल जाएगा। आपको जानकर हैरानी होगी कि भले ही भारत का यह स्वदेशी UAV कीमत के मामले में अमेरिकी MQ-9 से 10 गुना कम है, लेकिन फीचर्स के मामले में यह अमेरिकी ड्रोन की तुलना में बेहद ही एडवांस है। इसमें कई AI, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फीचर्स दिए गए हैं, जिससे यह लेजर गाइडेड बॉम्ब और छोटी मिसाइल को अपने साथ ले जाकर दुश्मन के ठिकानों पर आसानी से हमला कर सकता है। यह UAV मानव रहित एक एयर व्हीकल है, जो कि एक बड़े ड्रोन की तरह है।
इसके पास हथियारों को ऊंचाई तक ले जाकर फायर करने की क्षमता है, यानी यह एक प्रकार का मिलिट्री ड्रोन है। इसकी स्पीड और नेटवर्क क्षमता काफी अधिक है। अब तक मिलिट्री ड्रोन और UAV मैन्युफैक्चरिंग के मामले में तुर्की, जापान, चीन और अमेरिका जैसे देशों का ही नाम सामने आता था। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि अमेरिका से हम MQ-9 ड्रोन की डिलीवरी लेते उससे पहले ही भारत की startup company Flying Wings Defence and Aerospace Technologies ने खुद का स्वदेशी UAV तैयार कर लिया है, जो कि फीचर्स के मामले में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस होने के साथ साथ फायरेबिलिटी और कैपेसिटी के मामले में अमेरिकी ड्रोन से कहीं आगे है। यानी कि अब भारत के पास खुद का effective domestic combat vehicle F W D two hundred B होने से हमें अमेरिका पर डिपेंडेंट रहने की जरूरत नहीं है। इससे हम अमेरिका के साथ फाइनलाइज की गई डील को कैंसिल करके लगभग चार बिलियन डॉलर इन्वेस्ट होने से बचा सकते हैं और इस अमाउंट का इस्तेमाल हम भारत की स्टार्टअप कंपनीज पर भी कर सकते हैं। इससे न सिर्फ आत्मनिर्भरता को बढ़ावा मिलेगा, बल्कि कॉस्ट इफेक्टिव डिफेंस सॉल्यूशंस में भारत मजबूत। फीचर की बात की जाए तो इसकी अधिकतम गति 370 किलोमीटर प्रति घंटा है और रिपोर्ट के मुताबिक टेक ऑफ के समय यह लगभग 500 किलोग्राम वजन उठा सकता है। UAV को जमीन से 200 किलोमीटर की ऊंचाई तक नियंत्रित किया जा सकता है। और आपको बता दें कि फ्लाइंग वेज नामक जिस स्टार्टअप कंपनी द्वारा इसे डेवलप किया गया है, उस कंपनी को 2023 इस उपकरण की उपयोगिता के हिसाब से इंडियन एयर फोर्स की सभी जरूरतों को पूरा करती है और इसे मेक इन इंडिया के लिए एक महत्वपूर्ण कदम बताया जा रहा है कि भारत की इस एरोस्पेस कंपनी का यह कदम भारत की नई आत्मनिर्भरता में बढ़ती इनोवेटिव डिफेंस टेक्नोलॉजी का एक नया उदाहरण है। स्टार्टअप company Flying Wedge Defence and Aerospace के संस्थापक मैं जानती हूं सुहास तेजस कंदा ने कहा है कि 15 सालों से भारत का अपना लड़ाकू UAV एक दूर का सपना था। F W D two hundred B के लॉन्च के साथ भारत न केवल इस सपने को पूरा करता है, बल्कि उन्नत लड़ाकू विमान क्षमताओं वाले देशों की लीग में भी शामिल हो गया है, जो कि अमेरिका के MQ-9 को कड़ी टक्कर दे रहा है। अब इसे आर्म्ड फोर्सेज में शामिल करने का काम चल रहा है। इस नई जीत के लिए भारतीय वैज्ञानिकों को बधाई देना न भूलें और इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी यह जानकारी मिल सके। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑनल पर सेलेक्ट करें ताकि और भी ज्ञानवर्धक वीडियो मिल सकें। जय हिंद।